नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं prepare4naukari official YouTube channel. दोस्तों, इस चैनल पे आपको जीके से रिलेटेड सारी सॉल्यूशन मिलेगी, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए ये चैनल इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस रखिए। फिलहाल आप लोग तैयारी कर रहे हैं HAL में जो डिज़ाइन ट्रेनिंग और मैनेजमेंट ट्रेनिंग का रिक्रूटमेंट निकला है उसके रिगार्डिंग General Awareness का प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो 1000 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के माध्यम से ये सीरीज आप लोगों को करवाई जा रही है। तो लेक्चर नंबर 20वां है और इससे पहले के लेक्चर आप देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और देखिए पीडीएफ आपको 10 लेक्चर तक के टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दिया गया आंसर के साथ। तो इस टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, यहीं से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। एग्जाम 24-25 अप्रैल को है, इसका आप लोगों को ध्यान रखना है। तो देखिए 226 नंबर क्वेश्चन है कि when is international ozone day celebrated. तो अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा बी 16 सितंबर। तो 16 सितंबर को हर साल अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस मनाया जाता है। और देखिए यूएन बैक्ड दिवस है तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखिए इसका फुल जो नेम है international day for the preservation of the ozone layer. तो इसका ध्यान रखना है 16 सितंबर को। और 2020 का थीम इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ozone for life 35 year of ozone layer protection. अब देखिए 35 ईयर क्यों? क्योंकि 1985 में वियना कन्वेंशन साइन किया गया था। तो यहाँ पर ध्यान रखना है दोस्तों, वियना कन्वेंशन साइन किया गया था 1985 में for the protections of ozone layer, तो इसको ध्यान रखना। और 1987 में इसके लिए देखिए Montreal protocol on substances that deplete the ozone layer भी आगे चलकर साइन किया गया। तो ये आपको दो इंपॉर्टेंट कन्वेंशन याद रखना है कि वियना कन्वेंशन 1985 में साइन किया गया for the protection of ozone layer और 1987 में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल साइन किया गया किस लिए? तो जो भी सब्सटेंसेस ओजोन लेयर को डिप्लीट करते हैं तो उसके लिए। तो इसको आप लोगों को ध्यान रखना है। अब देखिए क्वेश्चन है कि where is the tomb of Sher Shah Suri located. तो देखिए शेर शाह सूरी का जो टॉम है इस तरह से आपको देखने को मिलेगा और ये बिहार के सासाराम में स्थित है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ए सही होगा, Sasaram in Bihar, Sher Shah Suri tomb located. Next question आपके सामने है कि which is the largest river island in the world. तो देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये इंडिया में है और ये लार्जेस्ट है इन द वर्ल्ड। तो largest river island in the world is Majuli island. तो माजुली आइलैंड इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए एक क्वेश्चन में मैंने कवर किया था कि इंडिया का एक रिवर आइलैंड डिस्ट्रिक्ट बनाया गया है, वो कौन सा था? तो वो माजुली आइलैंड ही था और ये असम में है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा माजुली आइलैंड। और एक इंडिया का फर्स्ट आइलैंड डिस्ट्रिक्ट है, ये आपको असम में देखने को मिलेगा माजुली आइलैंड।
और ये लार्जेस्ट रिवर आइलैंड है वर्ल्ड में। अब देखिए यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन है कि mekhela chador is a traditional dress from of which state. तो एक मेखला चादर करके इस तरह के ड्रेस पहने जाते हैं, तो ये आपको किस स्टेट से है? तो ये आपको असम से है। तो असम नॉर्थ ईस्ट का देखिए जितने भी स्टेट से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं सभी कुछ आपको कवर करके चलना है, और मैं ज़्यादातर कोशिश कर रहा हूँ कि आपको कवर इस सीरीज में करवा भी दूँ, ताकि देखिए ये आपको एक हज़ार क्वेश्चन आप लोग कर लेंगे तो ये आपको HAL में ही नहीं बल्कि डिफरेंट सारे एग्जाम जितने होंगे सभी में, जैसे एच पी सी एल हो गया, आप डी एस एस बी, तो अलग-अलग देखिए एग्जाम का तैयारी आप कर रहे हैं तो आपको हर में ये सीरीज आपको काम देगा। क्वेश्चन है कि who among the following is the co founder of the Twitter. तो देखिए ट्विटर का यहाँ पर फाउंडर एक को फाउंडर है जैक डोर्सी। अब देखिए ट्विटर के बारे में आपको पूरी जानकारी होना चाहिए। तो देखिए ट्विटर इस तरह से एक चिड़िया के रूप में आप देखते होंगे, क्योंकि ट्विटर बहुत ही खबरों में रहा था 2020 में, क्योंकि अमेरिका की उस समय के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप का अकाउंट इन्होंने सस्पेंड कर दिया था। यानी कि आप समझ सकते हैं कि ट्विटर की इतनी जो है पावर है, इतना अपना पावर चलाते हैं कि वे राष्ट्रपति तक का अकाउंट जो है सस्पेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि इसके बारे में जानकारी लेना। तो 2006 में इसका जो है फॉर्मेशन हुआ था ट्विटर का, लगभग 15 साल पहले। इसका headquarter San Francisco California US में है। और देखिए इसके फाउंडर एक जैक डोर्सी थे, एक नोहा ग्लास थे, एक बिज स्टोन थे, एक एवान विलियम्स थे। तो जैक डोर्सी ही बहुत सारे एग्जाम में पूछे गए हैं, तो चारों का नाम याद रखते हैं तो सही है, अन्यथा जैक डोर्सी याद रख सकते हैं। और देखिए इसके अभी एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है ओमिड कोर्डेस्टानी, नेड सेगल सीएफओ हैं, सीईओ हैं जैक डोर्सी ही अभी हैं, और पराग अग्रवाल सीटीओ हैं। तो इस तरह से आपको याद रखना है। अब देखिए क्वेश्चन है कि in which city is the Indian railway. देखिए इंडियन रेलवे का रेल कोच फैक्ट्री कहाँ पर लोकेटेड है? तो रेल कोच फैक्ट्री कपूरथला में लोकेटेड है। करेक्ट आंसर यहाँ पर बी होगा। अब देखिए जो रेल कोच फैक्ट्री अलग-अलग जगह पे हैं उसको अलग-अलग नाम से जाने जाते हैं और उसका लोकेशन आपको पता होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर इंटीग्रल कोच फैक्ट्री एक है जो कि पेराम्बूर चेन्नई तमिलनाडु में है। Integral coach factory that is I C F, इसको इस्टेब्लिश 1955 में किया गया था। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री, ट्रेन 18 का नाम आपने सुना होगा, तो ट्रेन 18 का इन्होंने ही कंस्ट्रक्ट किया था। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है कि ट्रेन 18 को बनाने वाली जो कंपनी है integral coach factory Perambur Chennai ही है और इसको ऑपरेट करती है इंडियन रेलवे।
और उसके बाद देखिए आप एक और नाम याद रख सकते हैं, जैसे देखिए एक क्वेश्चन था रेल कोच फैक्ट्री कपूरथला में, एक है मराठवाड़ा रेल कोच फैक्ट्री लातूर में। उसके बाद देखिए एक और इम्पोर्टेंट है मॉडर्न कोच फैक्ट्री रायबरेली। तो रायबरेली उत्तर प्रदेश में जो रायबरेली है वहाँ पर मॉडर्न कोच फैक्ट्री है और कपूरथला पंजाब में है। तो इस तरह से आप लोग याद रख सकते हैं। क्वेश्चन है कि which of the following state is included in the sixth schedule of the constitution of India. तो सिक्स्थ शेड्यूल, तो इस तरह से देखिए बारह शेड्यूल होते हैं, तो बारह शेड्यूल को मैंने अलग-अलग तरीके से आपको करवाए हैं। तो आज सिक्स्थ शेड्यूल मैं करवा रहा हूं। तो सिक्स्थ शेड्यूल में इनमें से किस स्टेट को शामिल किया गया है, तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों होगा मिजोरम। तो मिजोरम इसका करेक्ट आंसर होगा। तो देखिए बी डी याद रखिएगा, मिजोरम इसका करेक्ट आंसर होगा, मिजोरम। अब देखिए इसके बारे में याद रखिए कि sixth schedule in the Indian Constitution establish autonomous district council, autonomous district council in four north eastern state, Assam में, मेघालय में, त्रिपुरा में और मिजोरम में। तो देखिए इसको इस तरह से याद रख सकते हैं कि एटीएम, तो सिक्स शेड्यूल मतलब एटीएम, तो डबल एम कर दिए तो इस तरह से एटीएम। अब देखिए इसमें आपको एक मणिपुर से कंफ्यूजन हो सकता है, तो दोस्तों एटीएम में मनी ही नहीं है, तो इस तरह से याद रख सकते हैं कि एटीएम तो है लेकिन मनी ही नहीं, यानी कि मणिपुर है ही नहीं। तो देखिए असम, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम और मणिपुर है ही नहीं इसमें। और तो इसमें जो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है वो प्रोटेक्ट करता है ट्राइबल कल्चर को। तो इस तरह से आप ध्यान रख सकते हैं कि चार यहाँ पर स्टेट शामिल है in sixth schedule of the Indian constitution. अब देखिए क्वेश्चन है कि in which year was UNICEF found. तो देखिए यूनिसेफ को फाउंड कब किया गया था, एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। तो 1946 में इसको फाउंड किया गया था, 1946 में। अब देखिए इसका आप लोग पूरी तरह से याद रखिए। अब देखिए सिर्फ और सिर्फ जो यूनिसेफ है उसको बोला जाता है United Nation Children's Fund, United Nation Children's Fund के नाम से ही जाना जाता था, लेकिन इसको पहले बोला जाता था United Nation International Children's Emergency Fund. UNICEF का पूरा नाम था पहले United Nation International Children's Emergency Fund. इसको 11 दिसंबर 1946 को इसको फॉर्मेशन किया गया था, जिसको शॉर्ट में यूनिसेफ बोलते हैं। और इसका हेडक्वार्टर ध्यान रखना है दोस्तों न्यूयॉर्क यूएस में है। तो न्यूयॉर्क यूएस में इसका हेडक्वार्टर है और ये आपको यूनाइटेड नेशन का ही एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसको ध्यान रखना है। यूनाइटेड नेशन का ही एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में स्थित है। अब देखिए इसका हेड पूछा जाता है कि यूनिसेफ का हेड कौन है, तो हेनरिएटा एच फोर इसका हेड क्वार्टर, इसका हेड है, तो इसको ध्यान रखना है हेनरिएटा एच फोर।
अब देखिए क्वेश्चन है कि as of March 2021 who is the managing director of Yes Bank. तो देखिए येस बैंक एक प्राइवेट बैंक है और इसके मैनेजिंग डायरेक्टर के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो मैनेजिंग, मैनेजिंग डायरेक्टर अभी इसके हैं प्रशांत कुमार। करेक्ट आंसर यहाँ पर बी होगा। अब देखिए मैं जो येस बैंक है ये प्राइवेट बैंक है, इसका फॉर्मेशन 2004 में किया गया था। फाउंडर इसके थे राणा कपूर और अशोक कपूर। इसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है। तो इसके देखिए चेयरमैन कौन है, तो सुनील मेहता। सुनील मेहता इसके चेयरमैन है येस बैंक के, लेकिन इसके managing director and chief executive direct officer हैं, यानी कि एमडी एंड सीईओ है प्रशांत कुमार। और यही क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि मैनेजिंग डायरेक्टर येस बैंक के कौन है, तो प्रशांत कुमार हैं मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ भी ये हैं, लेकिन चेयरमैन इसके हैं सुनील मेहता। अब देखिए क्वेश्चन है कि as of March 2021 how many members represent the state of Uttar Pradesh in the Lok Sabha. तो देखिए उत्तर प्रदेश बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है लोकसभा, जो यहाँ पर चुने जाते हैं 543 अभी चुने गए हैं, उसमें से देखिए 80 सिर्फ उत्तर प्रदेश से हैं। तो यानी कि उत्तर प्रदेश में जो भी पार्टी अपना मैक्सिमम सीट जीत पाती है उसी की सरकार केंद्र में बनती है। तो बीजेपी सीटें यहाँ पर जीती है मैक्सिमम, तो बीजेपी की सरकार बनी। इसी तरह से कांग्रेस जीतेगी तो कांग्रेस की सरकार बनेगी। तो इसलिए आपने जो भी सुना होगा कि उत्तर प्रदेश का अभी खुल, खुलना बाकी है, यानी कि जो काउंटिंग है अभी बाकी है, तो तब तक डिसाइड नहीं हो सकता है कि केंद्र में किसकी सरकार बनेगी। तो उत्तर प्रदेश में 80 लोकसभा की सीटें हैं, 80 लोकसभा की सीटें हैं। चलिए एक आप लोग काम करिए कि आप जो भी स्टेट से कैंडिडेट देख रहे हैं अपना स्टेट का नाम लिखिए और उस स्टेट में लोकसभा की सीटें कितनी हैं उस तरह से आप लिख सकते हैं कि जैसे इस तरह से लिखिए उत्तर प्रदेश 80 सीटें हैं, और उसके बाद महाराष्ट्र 48 सीटें। इस तरह से आप अपना स्टेट का नाम लिखिए और सीट लिख दीजिए लोकसभा के, ताकि कमेंट देखें तो उनको भी एक बार रिवीजन हो जाए। देखिए क्वेश्चन है कि laterite soil is rich in, तो देखिए लेटेराइट सॉइल वो किसमें रिच होती है, तो आयरन ऑक्साइड, इसलिए इस मिट्टी का रंग लाल होता है आयरन ऑक्साइड के कारण ही। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा ए, आयरन ऑक्साइड ए रिच होती है लेटेराइट सॉइल और उसके कारण लेटेराइट सॉइल की जो रंग होती है वो लाल कलर की होती है। अब देखिए क्वेश्चन है कि who is the author of the book Kerala God's own country. तो God's own country, Kerala God's own country ये पुस्तक है। तो देखिए यहाँ पुस्तक है इतना, और इस पुस्तक के लेखक कौन है, यानी कि ऑथर कौन है, तो शशि थरूर है। करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा सी, शशि थरूर जो है ऑथर है। ये बुक है केरला गॉड्स ओन कंट्री, तो ध्यान रखना है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह से आपको 237 क्वेश्चन हो चुके हैं। आप इसी तरह से इस सीरीज को देखिए, एंजॉय करिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। सो थैंक यू गाइज, इस वीडियो में इतना ही।